नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल हिंदू रिचोल्स में आपका स्वागत है प्रभास स्पाटन जहां सोमनात मंदीर अवस्थी थे यह भारत के प्राचीन तिर्थिस्तानों में से एक है इस प्रमित्री तीर्थ असल का उलेक रिगवेद इसकंद पुरान और महाभारत में भी आया है वेद कालिन रूद्र को प्रभास में भैरो कहा जाने लगा सोमनात के दर्शन मातर से ही मनुष्य सभी पापों से मुक्त हो जाता है और अभिष्ट फल प्राप्त करके मरने पर स्वर्ग में जाता है आये जानते है सोमनात के धार्मिक प्रिष्ट भूमी के बारे में कहा जाता है कि सोमनात मंदीर जगत की उत्पती जितना पुराना है पुरानों के अनुसार दक्ष प्रजापती की 27 कन्याय थी और सभी का विवा चंद्र के साथ हुआ था रोहिनी सभी बहनों में सुन्दर थी और चंद्र के उसके प्रती विशेश असत्ती थी यह जानकर सेश सभी बहनों को पड़ी इर्शया हुई और उन्होंने इसकी शिकायत अपने पिता दक्ष की उनके पिता ने चंद्र को समधाया किन्तु चंद्र ने उनकी एक न सुनी इस पर कुरूध होकर दक्ष प्रजापती ने चंद्र को राज यक्षमा से पिडित होने का शाप दे दिया फलसरुप चंद्र के शक्ती दिन प्रति दिन छीड होती गई युआ देख सम देउताओं ने मिलकर चंद्र को दिये गए शाप वापस लेने के लिए ब्रह्मा से अनरोध किया ब्रह्मा ने कहा कि मैं दक्ष का दिया हुआ शाप तो वापस नहीं ले सकता लेकिन शाप मुक्ती का उपाए बदा सकता हूँ उन्होंने चंद्र से कहा कि वह प्रभास शेत्र में जाए और शीव लिंक की प्रतिष्ठा कर तपस्या करे प्रभास में चंद्रमा ने शीव के काल भैरो रूप की बड़ी लगन के साथ तपस्या की और जब शीव प्रसंद हुए तो चंद्रमा ने वर मांगा कि वे अपने भक्त चंद्रमा के नाम से विख्यात हो इसलिए वे सोमनात कहला है और बाद में सभी चंद्रमाओं के कूल देउता के रुप में प्रसिद्ध हुए समुद्र के किनारे यह भब्य मंदिर है और मंदिर से लगा हुआ समुद्री रेत भरा किनारा है इस भब्य मंदिर के तीन मुख्य भागें बाहर की ओर दो निची च्छत वाले मंडब है जिन की च्छत पर विशेश शिल्प Peters लगबग साथ फीट उच्चा काले पत्थर से निर्मित है शिवलींग के प्रिष्ट भाग में अनेक देवी देवताओं के मुर्तिया विराजमान है शिवलींग के सामने बाहर के प्रांगण में नंदी की एक बड़ी प्रतिमा है मंदीर का बाहरी रूप अति सुन्दर एव मन मोह लेने वाला है यादरी घंटो इसका एवं समुद्र का अलोकन करके धन्य हो जाते हैं मुख्य मंदिर के पास से महादेव मंदिर इस्थी थे जिसे महरानी अहिल्या वाईनी बनवाया था इसमें इस्थापित शिवलींग अहिलेश्वर महादेव कहलाता है इसके चार पार्वती, लक्ष्मी, सरस्वती, आदी, मुर्तिया इस्थापित है शिवलींग के समक्ष नंदी की एक प्रतीमाय विराजमान है मंदिर के द्वार पर अहोर लिंग की मुर्ति अवस्तित है इसी प्रकार की विशेश जनकारियों के लिए देखते रहे हमारा चैनल और हाँ अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो क्रिपया सब्सक्राइब करना ना भूले जो की निशुल्क है